नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। और इस वीडियो में हम देखेंगे UPSC EPFO का दो दो हज़ार दो हज़ार सोलह का पेपर था ये, 26 फरवरी 2017 को हुआ है। इन्फोर्समेंट ऑफिसर के लिए पेपर था ये और इसका पूरा सॉल्यूशन देखेंगे। इसमें देखिए 100 क्वेश्चन थे, 100 इसमें से नंबर थे टोटल और 120 क्वेश्चन है। यूपीएससी का पेपर है तो वन थर्ड इसमें निगेटिव मार्किंग है और टोटल दो घंटे का टाइम है। देखिए मैं काफ़ी देर से लाइव स्ट्रीम कर रहा हूँ, इसमें कोशिश लेकिन नहीं हो पा रहा है। कई सारे लोगों ने मुझे पेपर भेजा है, उनको मैं पहले सबसे पहले थैंक्स करना चाहूँगा। ये भास्कर ने, शुभम ने, संतोष ने, अनुराग बसु, बलजीत नूनिया, ज्योति, शशांक, गीतांजलि, निखिल, शशांक, सोनी और गीता सिंह। देखिए कई सारे लोगों ने भेजा है हमको, लेकिन एक बात मैं आपसे बता दूं कि अगर जब भी कोई पेपर हुआ करे, पहली बात तो आप ये कि उसकी क्लियर पिक खींच के भेजा करिए, मुझे पीडीएफ मत भेजा करिए। मैं पीडीएफ यूज नहीं करता हूँ जनरली अपने वीडियोज में, मुझे पिक चाहिए होती है क्लियर। अगर आपको उसका सॉल्यूशन चाहिए तो प्लीज़ आप मुझे क्लियर पिक भेजिए उसकी, जो भी पेपर हुआ है तो मैं तुरंत सॉल्यूशन बनाऊंगा। इस, ऐसे मुझे काफ़ी देर लग गई, चार पाँच घंटे लग गए इसीलिए। चलिए इसमें स्टार्ट करते हैं। सेट ए का पेपर है ये। पहला क्वेश्चन है, इसमें देखिए शुरू में कुछ इंग्लिश के क्वेश्चन है, एंटोनियम है या, या फिर विलोम और सिनोनियम है या फिर पर्यायवाची। तो पहला क्वेश्चन है कि विच ऑफ द फॉलोइंग, इसमें एक वो दिया हुआ है ये बोल्ड लेटर में फंडामेंटल, तो इसका सिनोनियम पूछा है, ये होगा एसेंशियल। फर्स्ट का होगा बी। इसमें फिर देखें अगर आप तो सेकंड क्वेश्चन जो है ये इसमें जो ये वर्ड दिया हुआ है हैकनीड करके दिया हुआ है, इसका जो हिंदी में शब्द मतलब होता है मामूली या फिर क्लिज्ड, तो सेकंड का होगा इसमें सी। फिर थर्ड में अगर आप देखेंगे तो थर्ड में है इसमें कि सिनोनियम पूछा है इसमें इमैकुलेट का है। इमैकुलेट का मतलब होता है हिंदी में निर्मल, निर्मल यानी कि विदाउट ए स्पॉट, यानी कि स्पॉटलेस, तो थर्ड का आंसर हो जाएगा इसमें ए। फोर्थ क्वेश्चन अगर आप देखेंगे इसमें तो इसमें भी आपको एंटोनियम बताना है। इसमें एंटोनियम मतलब विलोम शब्द, तो ये इनमिटी का मतलब होता है हॉस्टिलिटी या फिर शत्रुता, तो उसका जो उल्टा होगा वो होगा एम्प्टी मतलब फ्रेंडली, तो फोर्थ का होगा इसमें ए। फिफ्थ क्वेश्चन है रिलेक्टेंट है, इसमें पूछा है इसका एंटोनियम यानी कि विलोम, तो एंटोनियम ऑफ रिलेक्टेंट, रिलेक्टेंट मतलब होता है अनविलिंग, और इसका जो एंटोनियम होगा वो होगा ईगर यानी कि विलिंग, तो फिफ्थ का होगा सी। सिक्स्थ क्वेश्चन है, इसमें पूछा है आपको एंटोनियम यानी कि विलोम, तो ये क्वीर शब्द का ये एंटोनियम पूछा है, क्वीर का मतलब होता है विचित्र और उसका एंटोनियम होगा कस्टमरी, तो सिक्स का होगा डी। सेवेंथ क्वेश्चन इसमें है, सेवेंथ क्वेश्चन है which one of the following, इसमें आपका पूछा है Which one of the following parts of the sentence as you know that the ignorant are easily duped as an error, किस भी, किस पार्ट में इसमें एरर है, तो इसमें मेरे हिसाब से सेवन का बी होना चाहिए, that the ignorant. देखिए ये आंसर यूपीएससी से वेरी कर सकते हैं और आप किसी दूसरी की से मिलाओ तो भी वेरी कर सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा ये मेरा जो इंडिविजुअल असेसमेंट है जो मैंने अपनी गूगल से और बाकी सब जगह से आर एन डी की, उस हिसाब से ये इसमें बिल्कुल वेरिएशन हो सकता है और आपका जो आंसर हो वो भी बिल्कुल अलग हो सकता है। कमेंट करके आप डिस्कस कर सकते हैं इसमें। एट क्वेश्चन है, इसमें आपको पूछा है कि इसमें किस पार्ट में एरर है। मेरे हिसाब से after a lot of argument नहीं होना चाहिए यहाँ पे। एट का यहाँ पे ए में एरर है तो एट का आंसर होगा ए। नाइन्थ क्वेश्चन है, इसमें भी एरर पूछा है, इसमें मेरे हिसाब से कोई एरर नहीं है। मतलब ninth question, don't ask him how he is because if he starts talking about his health you will never get off from him. तो नाइन्थ में इसमें डी होगा। टेंथ क्वेश्चन जो है इसमें कि इसमें पूछा है आपको कि, अ, कौन सा वर्ड इसमें से आप इसको सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं जो ये डेफिनेशन दी हुई है। A nursery where child, where children of working parent are parents are cared for while their parents are at work. मतलब जब उनके पेरेंट्स होते हैं, मतलब कोई भी जैसे आजकल जो वर्किंग प्रोफेशनल्स होते हैं उनके जो चिल्ड्रन है उनके लिए एक नर्सरी होती है जिन, जिससे कि उनके बच्चों की देखभाल हो। पालना घर बोलते हैं उसको या शिशु सदन बोलते हैं, और उसका इंग्लिश में मतलब होता है क्रेचे। तो टेंथ का ये होगा, टेंथ का होगा मतलब इसमें बी। इलेवेंथ है इसमें कि that which can not be taken by force, इसका मतलब है ये कौन सा इसमें सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, तो इम्प्रेग्नेबल होगा। इम्पॉसिबल और इम्प्रोबेबल तो एक ही होता है, तो ये नहीं होगा। तो इलेवेंथ का होगा डी। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, which one of the following is appropriate question tag in the sentence take a seat won't you होगा मेरे हिसाब से, तो ट्वेल्थ का होगा सी। थर्टीन क्वेश्चन है जो इसमें, थर्टीन क्वेश्चन है, which one of the following is the appropriate question tag in the sentence anyone can make mistakes can't they, यानी कि थर्टीन का मेरे हिसाब से होना चाहिए सी। फोर्टीन क्वेश्चन अगर आप देखें इसमें तो इसमें है which one of the following phrasal words may be used in the blank space in the sentence he is fond of art and seems fit out होना चाहिए, फोर्टीन का ए होना चाहिए मेरे हिसाब से। फिफ्टींथ है which one of the following phrasal words may be used in the blank space in the sentence we were happy in the beginning but now all the troubles have cropped up होना चाहिए, तो फिफ्टीन का ए होना चाहिए मेरे हिसाब से। सिक्सटीन क्वेश्चन है which one of the following phrasal birds verbs may be used in the blank space in the sentence no one knows how it all happened, यानी how it all came about, came across होना चाहिए, सिक्सटीन का ए होना चाहिए। सेवनटीन क्वेश्चन अगर आप देखें तो इसमें आपको फिल इन the blanks बनना है और इसमें, अ, मेरे हिसाब से I have to finish up होना चाहिए यहाँ पे, तो सेवनटीन का सी होना चाहिए। एटीन क्वेश्चन अगर आप देखें इसमें एटीन क्वेश्चन है कि इसमें भी फिल इन the blanks करना है और he lived hand to mouth होता है, हैंड टू माउथ होता है, हैंड टू माउथ होता है मतलब काफी जल्दीबाजी में करना, जैसे कि प्रोडक्शन लाइन में जनरली हैंड टू माउथ होता है तो जल्दी जल्दी प्रोडक्शन होता है, उसमें ज्यादा प्रोडक्शन करना होता है। तो 18 का बी होना चाहिए टू। 19 क्वेश्चन अगर आप देखें इसमें तो इसमें आपको ये बताना है which one of the following का एक सब्स्टिट्यूट बताना है कि there is no meaning to cry over the spilt milk since the matter is over, यानी कि no use of worrying about होना चाहिए। 19 का ए होना चाहिए यहाँ पे। ट्वेंटियथ क्वेश्चन अगर आप देखें इसमें भी आपको सब्स्टिट्यूट करना है serving the sufferers in true human service, यानी कि अन एक्सेलेंट वर्क होना चाहिए, सी होना चाहिए, 20 का सी होना चाहिए। 21 अगर आप इसमें देखेंगे तो ये यहाँ पे अब ये पार्ट भी हो गया है, इसमें फिर जीएस और बाकी सब इकोनॉमी और ये क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड ये सब चालू हो गया। तो इसमें 21 है कि ऑथर पूछा है evolution of provincial finances in British India, इनके ऑथर हैं बी आर अंबेडकर, 21 का होगा बी। 22 में लॉर्ड कर्जन के बारे में एकदम अजीब सा फैक्ट पूछा है कि इनको क्या करेक्ट है इनके बारे में, और ये काफी मतलब अंदर तक घुस के पूछा है इसमें। 22 का बी होना चाहिए, he wanted to establish a British sphere of influence over the Persian Gulf and Sistan, तो 22 का होगा बी। 23 है इसमें कि जो पेजेंट एसोसिएशन थे केरला में 1930s में किया गया था सेटअप, उसका नाम क्या था? उसका नाम था कर्षका संगम। 24 का सी है। 25 है कि कांग्रेस ने 9 मई को इथियोपिया डे क्यों डिक्लेयर कर दिया गया था? सी होगा इसमें, because Ethiopia was attacked by the Italy in early 1936 and their resistance was considered freedom struggle. तो 25 का होगा सी। 25 हो गया, 22 के बाद 23 भूल गया था। 23 है which one of the following is correct about Assam in British India. अगर आप विकिपीडिया देखें तो इसमें सी लिखा हुआ है कि it was separated from Bengal in 1874 and along with the Sylhet made it into a chief commissioners provinces. तो 23 का होगा सी। 25 तक हम देख चुके थे। 26 अगर आप देखें, भारत स्त्री महामंडल की पहली मीट इलाहाबाद में हुई थी, ये किसने की थी? और ये इनका नाम था सरला देवी चौधरानी। तो 26 का होगा सी। ये, ये आप रट लीजिए, आगे वाले एग्जाम में काम आ सकते हैं। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के लिए पूछा है कौन सा फैक्ट नॉट करेक्ट है, तो इसमें देखिए सक्सेसफुल तो नहीं हुआ था ये, इकोनॉमिक बायकॉट भी इंटेंस नहीं था, इस इकोनॉमिक बायकॉट नहीं हो पा रहा था पूरा, इसीलिए फिर महात्मा गांधी ने, और फिर चौरी चौरा भी हो गया था, इसलिए फाइनली इसको क्लोज कर दिया था। तो 27 का not correct है, यानी कि ए होगा। 28 है कि खान अब्दुल गफ्फार खान ने 1928 में कौन सी पब्लिकेशन चालू की थी, तो ये पख्तून है, 28 का होगा ए। 29 है कि आर्य महिला समाज की फाउंडर कौन थी, ये इनका नाम है पंडिता रमाबाई, विकिपीडिया में डायरेक्ट दिया हुआ है। 29 का सी ए। 30 क्वेश्चन है कि पहला इंडियन जर्नलिस्ट कौन है जो जेल गया था, वो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी। 1883 में, 1883 में ये जेल गए थे। तो First Indian journalist to go in jail ये थे थर्टी का आंसर होगा डी 1883 में गए थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी। थर्टी वन है, इसमें आपको कुछ ये दिए हुए हैं स्टेटमेंट और पूछा है कि lack of economic development in India का रीजन क्या था नाइनटीन सेंचुरी में तो ये आप देखेंगे अगर तो तीनों रीजन तो दिए हुए हैं, वो तीनों ही होंगे। तो डी होना चाहिए थर्टी वन का। थर्टी टू है विच एक सोशल रिफॉर्मर थे ये पुणे से, धोंडो केशव धोंडो केशव कार्वे, डी के कार्वे इनको बोलते थे, इन्हीं की ये ऑटोबायोग्राफी थी लुकिंग बैक 1890s में थी ये। तो 32 का होगा ए। 33 क्वेश्चन अगर आप देखें, पहले director general of archaeological survey of India थे अलेक्जेंडर कनिंघम। ये क्वेश्चन पहले आ चुका है, ये स्टेट पीसेस में ये रिपीटेड क्वेश्चन है। इस बार यूपीएससी ने काफी फैक्चुअल क्वेश्चन पूछे हैं। 33 का होगा बी। 34 है कि which of the following works was not contributed by the famous social reformer Begum Rokeya, इनका नाम है, ये मदर इंडिया वाला होगा ऑप्शन। 34 का होगा सी। 35 है इसमें, which one of the following is 35 question इसमें मैं बता रहा था आपको। 35 question which one of the following is not a characteristic of Mughal chronicles, इसका आंसर होगा B, they were a repository of factual information about the Mughals, ऐसा नहीं था। तो 35 का होगा बी। 36 है, इसमें भी नॉट करेक्ट पूछा है, ये आप जरूर क्वेश्चन में देखा करिए कि नॉट करेक्ट पूछा है कि करेक्ट। इसमें कई सारे क्वेश्चन ऐसे आए हैं जिसमें देखिए नॉट करेक्ट पूछा है, not contributed, not correct, not a characteristic. तो ये इसमें ओसीआई जो होती है ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, इसमें 36 का होगा ए, यानी कि an OCI is citizen of another country, ऐसा नहीं होता है। 36 का होगा ए करेक्ट। 37 है, आधार बिल था, इसका मैंने वीडियो बनाया था, इसका आंसर होगा 37 का ए, यानी कि only citizens of India are entitled for enrolment under this act, तो 37 का होगा ए। 38 है कि फोर्स लेबर, फोर्स्ड लेबर या फिर बेगार, ये किस इंडिया, किस आर्टिकल, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल का उल्लंघन है या वायोलेशन है, तो वो आर्टिकल 23 है, ये बता चुका हूं मैं आपको। 38 का होगा डी। 39 अगर आप देखें तो इसमें भी पूछा है, देखिए नॉट करेक्ट, ये विशेष ध्यान रखिएगा इसमें कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ इंडिया के बारे में कौन सा फैक्ट नॉट करेक्ट है, इसमें होगा डी कि method of selection in the case of representative of Indian states was to be determined by the governor general of India, ऐसा नहीं था। 39 का होगा डी। फिर 40 में भी नॉट अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी पूछा है देखिए, तो इसमें 40 का होगा D, national commission for women. 41 में पूछा है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन का कौन सा फीचर नहीं होता है, मेरे हिसाब से ए होना चाहिए, large number of buyers and sellers in the market, यानी कि ए होना चाहिए 41 का। 42 है social cost is higher than economic cost, मेरे हिसाब से इसमें होना चाहिए cost borne by bystanders is positive, जो मैं विकिपीडिया पे देख रहा था उस हिसाब से जो मुझे समझ में आया। 42 का सी होना चाहिए। 43 है सेस जो लगता है कोल पे, वो एक कार्बन टैक्स है, ये तो बजट में दिखता ही है। 43 का होगा ए। 44 है कोर इन्फ्लेशन, ये डिफरेंट होता है हेडलाइन इन्फ्लेशन से, क्योंकि कोर इन्फ्लेशन में जो फूड वाला जो वोलेटाइल आइटम है उसको इग्नोर कर दिया जाता है, तो इसीलिए आंसर होगा इसमें ए।
44 का होगा ए। 45 है चॉइस ऑफ टेक्निक्स के ऑथर कौन है? ए के सेन। 45 का हो गया ए। 46 है कि नेशनल स्टूडेंट स्टार्टअप पॉलिसी किसने स्टार्ट की थी? ए आई सी टी ई ने की थी। ये अभी नवंबर की न्यूज है 2016 की, तो 46 का होगा डी। ये हमने वैसे वन लाइनर जीके वाले में बताया था आपने उसमें। 47 है इसमें, which one of the following was the chairman of the working group of, ये एक वर्किंग ग्रुप बनाया गया था प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स के लिए, उसके चेयरमैन कौन थे? बी एन गोल्डर कमेटी बनाई गई थी इसके लिए। 47 का होगा डी। 48 है कि कौन सी ऐसी स्कीम है जो 11 से 18 साल की जो भी एडोलेसेंस या एडल्ट जो लड़कियां होती हैं उन पे पूरा फोकस करती है ऑल राउंड डेवलपमेंट के लिए, उसका नाम है सबला या फिर Rajiv Gandhi scheme for empowerment of adolescent girls. एक वैसे ही होती है लड़कों के लिए, वो होती है सक्षम। तो 48 का होगा ए। 49 है पेसा वाला जो एक्ट है उसको ये क्या परमिट करता है कि self governance of natural resources by Gram Sabha होगा इसका आंसर। 49 का होगा ए। 50 है कि डब्ल्यूटीओ का कौन मेंबर नहीं है। देखिए अगर बड़ी इकोनॉमीज की बात करें तो डब्ल्यूटीओ के केवल ईरान और अल्जीरिया दो बड़े देश मेंबर नहीं है, तो ये दोनों को आप याद रखिए, इसीलिए वही पूछते हैं जो नहीं होते हैं, एक्सेप्शन है ये दोनों, ईरान और अल्जीरिया। अल्जीरिया भी आप याद रख लीजिएगा, ये भी दो बड़ी इकोनॉमीज हैं जो डब्ल्यूटीओ के मेंबर नहीं है, अपना अलग से 2005 के बेसिस पे वो ट्रेड करते हैं। डब्ल्यू ये विकिपीडिया पे लिखा हुआ है। 51 है स्टार्टअप स्कीम, जो देखिए स्टैंडअप एक स्टार्टअप थी, एक स्टैंडअप थी, स्टैंडअप S C S T women के लिए थी, तो उसमें it can be established in the किस किस सेक्टर में पूछा गया हो सकती है, 1 2 3 होना चाहिए, यानी कि सी होना चाहिए। 51 का सी वैसे मैंने सब में टिक लगा रखा है, आप देख भी सकते हैं डायरेक्टली। 52 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2016 में किसको दिया है, ये हम बता चुके हैं आपको, चारों लोग जो इसमें प्रेजेंट है, जीतू राय, दीपा कर्माकर, पीवी संधू, साक्षी मलिक, चारों को मिला था, ये हम बता चुके हैं आपको वीडियो में। 53 में स्क्रैम जेट इंजन के बारे में क्वेश्चन आया है। इसमें स्क्रैम जेट का मतलब होता है कि जो ऑक्सीडाइजर ले जाते हैं वो रॉकेट में या फिर कोई भी स्पेस ये एयरक्राफ्ट इसमें लॉन्च करते हैं, तो वो हटा दे के, हटा के डायरेक्ट वो एयर से O2 ले लेता है, तो उसमें कंबशन हो जाती है डायरेक्ट एयर से, तो इसमें ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती, यानी कि कॉस्ट कटिंग हो जाती है। तो इसमें 53 का आंसर, और ये देखिए अगर आप इसरो की साइड पे पढ़ेंगे तो सब सोनिक और सुपरसोनिक दोनों कंबशन मोड में किया जा सकता है एफिशिएंटली, तो 53 का होगा ए, यानी कि ओनली वन करेक्ट। 54 है startup hubs are agreed to be setup, ये बहुत ज्यादा स्पेसिफिक पूछा है, फैक्चुअल यूपीएससी ने 1 2 3 इसका आंसर होगा। इस ये वाले पेपर में काफी सारे एकदम ये स्टेट पीसीएस या एसएससी सीजीएल की तरह पेपर बना था और काफी सारे फैक्चुअल क्वेश्चन एकदम वैसे करके पूछा है इन्होंने, एकदम पॉइंट करके। स्टैंड अप ये अभी मैंने बताया आपको एक 10 लाख से लेके 100 लाख यानी कि 1 करोड़ तक।
ये आपको इसमें लोन मिलता है। और स्टैंड अप किसके लिए होती है? S C S T women के लिए, यानी वन टू होगा। 55 का होगा डी। 56 अगर आप देखें तो ये गोल्ड के टर्म, अगर आप गोल्ड के केस में बात करें तो रिवेन्यू किसमें रिकॉग्नाइज किया जाता है कि in which gold is mined, तो 56 का मेरे हिसाब से सी होना चाहिए। 57 है ये इसका, ये as per the traditional approach the expenses to be matched with the revenue is based on original cost. 57 का ए होना चाहिए। 58 है preliminary expenses are examples of deferred revenue expenditure. 58 का सी होना चाहिए। 59 है depreciation of fixed assets is an example of revenue expenditure या एक्सपेंस, तो 59 का डी है। 60 है इसमें आईएफआरएस का मतलब होता है इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड, 60 का होगा ये। 61 है, इसमें कुछ इंफॉर्मेशन दी हुई है और उस हिसाब से आपको इसमें निकालना है, कैलकुलेट सम निकालना है। इसमें अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ए आएगा, यानी कि nine, nineteen lakh thirty six thousand. Income and expenditure account is nominal account, 62 का होगा सी। 67 है legacies are generally capitalised and taken to suspense account, मेरे हिसाब से इसका डी होना चाहिए 63 का। थोड़े क्वेश्चन बहुत ज्यादा टफ हैं, वो मिल नहीं रहे हैं आंसर, तो जो भी आसपास का मुझे मिला है मैंने उस हिसाब से बना दिया है। Abnormal loss on consignment is credited to consignment account, 64 का सी होगा। 65 है when goods are purchased for the joint venture the amount is debited to joint venture account, 65 का बी होगा। 66 में भी कुछ डेटा दिया है और उसमें ग्रॉस प्रॉफिट, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, सेल्स इतनी है 25% इसमें है तो 25% आप इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, पच्चीस बाई हंड्रेड से 5 लाख आ जाएगा ये करीबन, तो इसका आंसर होगा 66 का ए होगा। 67 है branch account under debtor system is nominal account, तो 67 का सी होगा। 68 है cost of electrical power, electric power should be apportioned over different departments according to horse power multiplied by the machine hour, तो यानी कि 68 का होगा सी। 69 है कि शेड्यूल पूछा है, इसमें शेड्यूल 3 होगा इसमें, तो 69 का होगा इसमें सी। 70 है, in the absence of any provision in the partnership agreement profits and losses are shared by the partners in the ratio of initial capital introduced by the partner, तो 72 का होगा D. 71 works committee, safety committee and canteen management committee are the examples of workers participation in the management, तो 71 का होगा ए। 72 है which one of the following is not a part of aims and purposes of the ILO यानी कि International Labour Organization as per the Philadelphia Declaration, तो Philadelphia Declaration is related to ILO यानी कि International Labour Organization, ये भी आप याद रखिएगा आगे के लिए, इसमें डी आंसर होगा।
72 का। 70 73 है, which one of the following is an exception from the five functional types of unionism identified by Robert Hoxie, इसमें होगा इवोल्यूशनरी यूनियनिज्म, तो 73 का होगा डी। 74 है, इसमें आपको पूछा है कि अगर कोई, ये देखिए, which one of the following is the process in which representative of workman, मतलब जो एम्प्लॉयर है एम्प्लॉयज के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट हो जाता है तो उसको किस हिसाब से उसको सॉल्व करते हैं, तो ये कलेक्टिव निगोशिएशन होगा। 74 का होगा डी। 75 है questions related to the application और interpretation of a standing order certified under the industrial ये एक्ट वाला, इसमें होगा लेबर कोड। 75 का होगा सी। 76 अगर आप देखें इसमें, a union whose membership may cover workers employed in many industries, employment and crafts is known as general union. 76 का होगा बी। 77 है इसमें, which one of the following perspective of industrial relation is based on the assumption that both the parties strive to exercise economic as well as political power. दोनों पार्टीज इकोनॉमिक और पॉलिटिकल पावर को ये लेने की कोशिश करती हैं, तो उसी हिसाब से मतलब अचीव करने की कोशिश करती हैं। 77 का होगा। इसमें ए भी हो सकता है, बी भी, उसमें कुछ क्लियर नहीं पता चल रहा था, ए होना चाहिए मेरे हिसाब से, वैसे ये वैसे बी भी हो सकता है, तो आप इसमें डाउट है। 78 है provisions of workers participation in management of industries provided, ये 43 ए में दिया हुआ है। अगर आप विकिपीडिया में देखेंगे तो 43 आर्टिकल, आर्टिकल 43 ए में दिया हुआ है कि वर्कर का पार्टिसिपेशन होना चाहिए मैनेजमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज में, तो ये 78 का होगा बी। 79 है, इसमें पूछा है आपको कि which one of the following is not a trade union security measure, इसमें ओपन शॉप सिस्टम होना चाहिए 79 का। 80 का है which one of the following is statutory machinery functioning at the central level, ये ईएसआईसी होगा। तो देखिए 80 तक हमने देख, 81 तक लिख लिया था। 82 में अगर आप देखें, 82 में उसमें पूछा है कि सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड का चेयरमैन किसको कर दिया, किसको किया जा सकता है, तो 82 का होगा ये। 83 है कि कौन सा स्टेट लिस्ट में आता है अंडर, तो ये relief of disabled and unemployable है, 83 का होगा ये। 84 में पूछा है man is selfish and self centred, तो ये policy and always try to achieve his own ends even at the cost of the others, ये पुलिस थ्योरी में है, विकिपीडिया में कुछ ऐसा ही दिख रहा है। 84 का होगा बी, इसीलिए 85 है एकोड एक्रोइड करके फॉर्मूला है, ये किससे रिलेटेड है, मिनिमम वेज से रिलेटेड है, तो 85 का होगा बी। 86 का ये काफी लंबा सा लिखा है, आप इसमें देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। इसमें universal declaration of human rights होगा, 86 का होगा ये। 87 है इंडिया में पहली बार मेडिकल बेनिफिट को as a non cash benefit ये किसमें दिया गया था, E S I C 1948 वाले एक्ट में, यानी एम्प्लॉयमेंट स्टेट इंश्योरेंस एक्ट में दिया गया था, ई एस आई सी नहीं, एम्प्लॉयमेंट स्टेट इंश्योरेंस एक्ट में दिया गया था 1948 में। 87 का होगा ए।
88 है इसमें आपको ये विलियम बेवरेज वाला जो क्वेश्चन है इसमें होगा ए वॉन्ट डिसीज इग्नोरेंस ये स्क्वेलर एंड आइडलनेस। 88 का होगा ए। 89 है अटल पेंशन योजना से रिलेटेड क्वेश्चन है, इस ये पिछली बार भी आया था शायद क्वेश्चन ये, ये इसमें डी है, इसमें भी नॉट करेक्ट पूछा है तो ये खास ध्यान रखिएगा इसमें। 90 है, ये भी पिछली बार आया था, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की वो पूछिए कि इंश्योर वो कितना होता है प्रीमियम, एनुअल प्रीमियम, ये तो आप जानते होंगे टीवी पे ऐड आता रहता है। 90 का होगा डी। 92 से इसमें 91 से क्या किया है कि इसमें दो स्टेटमेंट दिए 91 और 92 के लिए, और इसमें से अगर आपको इसमें से अगर दोनों सही है और पहला इस दूसरा पहले का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है तो ए है, वो आपको पता ही होगा, आप देख लीजिएगा इसमें। तो 91 का डी होना चाहिए, यानी कि स्टेटमेंट पहला फॉल्स है दूसरा ट्रू है, और 92 का ए होना चाहिए, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है और पहला दूसरा वाला पहले का एक्सप्लेनेशन है, यानी कि मून वाला जो क्वेश्चन है उसका डी होना चाहिए और जो ग्लास ऑफ आइस वाटर वाला क्वेश्चन है इसमें ए होना चाहिए। 93 है कि कौन सा मटेरियल डायमैग्नेटिक नहीं रहता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर पे, तो ये आयरन होगा, 93 का डी होगा। 94 है कि किस गैस की सॉल्युबिलिटी हाईएस्ट होती है वाटर में, तो ये अमोनिया है। अमोनिया ये गैस, ये आप याद रखिएगा, अमोनिया की, अमोनिया ऐसी गैस है जिस जो कि हाईएस्ट सॉल्युबल इन वाटर होती है और इसकी सॉल्युबिलिटी काफी ज्यादा है बाकी है एज कंपेयर टू अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ये देखेंगे वेबसाइट पर दिया हुआ है। ये आगे के लिए भी यूपी पीसीएस के लिए भी आप देख लीजिएगा। 94 का होगा बी। ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला होता है C A C L O two, यानी कि इसको कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी बोलते हैं, इसमें क्लोरीन होगा। 95 का होगा सी। 96 है चिकनगुनिया का कॉजल इवेंट, ये एजेंट कौन होता है, ये है वायरस, चिकनगुनिया वायरस की वजह से होता है। 96 का सी है, ये मैं आपको बता चुका हूँ, पहले वीडियो बना चुका हूँ। 97 है बायो रेमिडी रिमीडिएशन एक टेक्नोलॉजी है जो कि एक्सटेंसिवली यूटिलाइज की जाती है किसको कंट्रोल करने में, हैवी मेटल पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में बायो रीमेडिएशन यूज करते हैं। तो 97 का होगा डी। 98 है इसमें कि कुछ हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स पे ये लाइकेंस ग्रो कर जाते हैं, ये 2004 की बात है तब का पूछ रहे हैं ये, मतलब कहाँ कहाँ से क्वेश्चन ला रहे हैं लोग। 98 का बी है। 99 है कि कौन ऐसा है इसमें से जिस जो कि एनिमल और प्लांट दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स शो करता है, वो है यूग्लीना। 99 का डी है। 100 का है इसमें कि कई बार इंसेक्ट से बचाने के लिए जो फार्मर्स होते हैं वो अपने जो फूड ग्रेन्स होते हैं उसमें नीम की पत्तियों को रख देते हैं, ये आपने घरों में भी देखा होगा। 100 का होगा ए। 101 C D ROM is a secondary memory, तो 101 का होगा ए। 102 डब्ल्यू ए पी का मतलब क्या होता है, वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल, 100 तो यानी कि 102 का होगा डी। 103 ब्लूटूथ, ये पिछली बार भी आया था, इसका मतलब ये आप सी है answer, wireless connection between various devices over short distances. 104 है बेसिक फंक्शन ऑफ कंप्यूटर कौन सा नहीं, स्कैन नहीं करता है, बेसिक फंक्शन ये नहीं है, तो 104 का होगा सी। 105 है, हार्डवेयर इसमें से पूछा है कौन सा है, प्रिंटर ड्राइवर है इसमें, 105 का होगा सी। 106 है, काफी सिंपल सा सवाल है ये, रिलेटिव वेलोसिटी वाला कॉन्सेप्ट लगा के दोनों की स्पीड, स्पीड ऐड करके speed is equal to distance upon time वाला फॉर्मूला लगा देना, पॉइंट एट ये मिनट आ जाएगा यानी कि forty eight, point eight hour आ जाएगा यानी कि 48 मिनट। तो हंड्रेड सी, हंड्रेड सिक्स का होगा सी, 107 का होगा सी। इसमें आपको पूछा है ये एक प्राइस, एक आर्टिकल है उसका प्राइस 20% रिड्यूस कर दिया, फिर उसके ऊपर टैक्स लगा दिया 5%, तो ये वाला जो क्वेश्चन है इसका आंसर होगा 1100। इस बार ये वाले जो, ए, एप्टीट्यूड वाले क्वेश्चन है ज्यादा ये कठिन नहीं पूछे, काफी सिंपल है, देख लीजिएगा आप लोग लगा के, अगर कुछ मेरे से वेरिएशन आ रहा है तो आप डिस्कस कर लीजिएगा। 107 का आंसर होगा सी। 108 है क्रिकेट बैट वाला जो क्वेश्चन है उसका आंसर होगा 1250 यानी कि डी। 109 है, इसमें कुछ फिगर दिए हैं, इसमें टी प्रोड्यूसिंग स्टेट ये पूछा है, बहुत सिंपल सा है, 109 का होगा डी। 110 है, इसमें रिमाइंडर वाला जो क्वेश्चन है इसका आंसर होगा 6 यानी कि डी। 110 का आंसर होगा डी। 111 है मैक्सिमम नंबर ऑफ ये spherical balls of radius 1 centimetre वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा सी। 112 है, इसमें आपको एक सिटी में 80% पॉपुलेशन ये राइस खाती है और 90% ये नॉन वेजिटेरियन है, तो ये वाला जो क्वेश्चन है 112 का, इसका आंसर होगा बी। 113 है, दो व्हीकल्स दिए हुए हैं ए और B, they are moving with uniform speed 30 and 60। इस क्वेश्चन का आंसर अगर आप पूरा सॉल्व करेंगे इसमें 80 किलोमीटर आएगा, 113 का होगा सी। 114 है the price of a bottle of cold drink ये दिया हुआ है, इसका आंसर होगा सी। ये देख लीजिएगा आप लोग, थोड़ा जल्दी कर रहा हूं मैं। If the radius of new ये स्फेरिकल कंटेनर is double, तो इसमें पूछा है कि ये वॉल्यूम कितना रहेगा ओल्ड कंटेनर का, तो इसमें एट इस टू वन आएगा, 115 का होगा सी। 116 का है जो 300 लीटर हाइड्रोजन गैस वाला क्वेश्चन है, उसका आंसर होगा डी। 117 काफी सिंपल है, इसमें देखिए एक स्मॉलेस्ट सर्किल एक स्क्वायर में जितना आ सकता है उसका एरिया पूछा है। अगर आप स्क्वायर का 4 दिया है मतलब इस साइड होंगी इसमें 2, आप उससे रेडियस निकाल लेंगे तो रेडियस आ जाएगी इसमें रूट टू, तो पाई आर स्क्वायर यानी कि पाई इंटू रूट टू का होल स्क्वायर, तो 117 का आ जाएगा 2 पाई। 118 दिया हुआ है, एक फिगर दिया हुआ है, उसमें इमेज पूछी तो इसमें होगा आंसर ए। 119 में एबीसी बिजनेस करते हैं, उस उनका जो ये प्रॉफिट ऑफ सी पूछा है वो होगा ए, 2300, तो 119 का होगा ए। 120 और 117 क्वेश्चन लगभग सेम है, आप इसमें करके देख लीजिएगा, 2 आंसर आएगा इसमें। इसमें भी वही पूछा है कि इंस्क्राइब्ड का मतलब होता है कि जो ये स्क्वायर के area of square inscribed in the circle, तो स्क्वायर ये सर्किल के इंस्क्राइब्ड में स्क्वायर है।
वही पूछा है, जो 117 में लगेगा वही 120 में लगेगा, तो 120 का आंसर होगा डी। थोड़ा जल्दी में मैंने इसलिए किया क्योंकि मैं काफी देर से लगा था और काफी लोग ढूंढ रहे हैं। मैंने देखा है कई सारी वेबसाइट वाले लोग अपना ये कुछ पब्लिश नहीं करते हैं, बस इसमें UPSC EPFO 2017 लिख के Answer Key लिख के अगर आप उसमें क्लिक करते जाओगे तो उनके ऐड में आप क्लिक करते जाओगे, उनकी गूगल में सर्चेबिलिटी बढ़ जाती है और उनको पैसे कमा लेते हैं और स्टूडेंट को बेवकूफ़ बना देते हैं वो लोग। इसीलिए मैंने जल्दी से किया कि आप लोग ये कि मैंने जितने भी क्वेश्चन किए हैं इसमें आप लोग बाकी लोगों से भी शेयर कर लो कि इससे चेक कर लो। ये मैं अभी बना रहा हूँ काफी देर से, तो इसमें काफी देर से मैं लगा हुआ हूँ और ज्यादातर आंसर सही होंगे। कुछ क्वेश्चन में डाउटफुल जरूर है, वो मैंने आपको बता दिए हैं। आप उसमें मेरा आंसर और आपका आंसर या फिर किसी और दूसरे की वाले का आंसर वो गलत हो सकता है। Thank you for listening, please do like and share.